क्रेडिट इस टोड़ेंगे तो उधारी है यह उधारी लेकिन तुम उधारी बहुत सारे चीजों का लेते हों क्लियर लेकिन इस चेप्टर में अगर तुम क्रेडिट का बात करोंगे तो यह सिर्फ कि मनी क्रेडिट को ही दर्शाता है यह सिर्फ मनी क्रेडिट पैसे का उधारी को दर्शाता है और कुछ नहीं Like you take credit from the shops, credit of goods, सामान तुम लेते हो उधारी पे, लेकिन इस चैप्टर में हम सिर्फ पैसे का उधारी पढ़ेंगे, money, credit, nothing else, clear? So, credit can be taken from two sources, like suppose you need a credit, suppose तुमको दो लाख रुपए चाहिए तुम्हारे बिजनस के लिए, तुम्हें business start करना है, दो लाख रुपए, पांच लाख रुपए तुमको चाहिए, तुम किस से लेते हो? तुम बैंक से लेते हो, right? कि अगर कभी तो हैंसे ऒधरी ना मिले लें तुम्हें अगर तीन लाक रुपंग से मिल रहे हैं लोग्य ठाट नहीं बाकि दोर्ट कई से लोगे तुम शायद किसी दोस्त से लोगे या ऐसे एक इनसान से लोगे जो तुम्हें जिसक gather बहुत सारा पैसा हो और वो उढारी देता हो न्मटल ये कले हैं सो हम दो सोर्स से उढाई लेते हैं एक है तो त ऊकेद मैं फ нож ए इन वार को सोर्स का नाम मतलब क्या बैंक कोई कोपरिटीव मतह के जुनागर में अगर वैग बैंक है बस्टरंड के पास old δमट कोडे पिसकी डे सब्सक्राइग क्योंड की इसा कलियर लेकिन inform यहां ओसा को इसक्प सपीरिपन के यह यहँआनी इस्टिशियूशन नहीं देता है यह पर्सफ टें तुम्हारे दोस्त देंगे तुम्हारे इस दे कोई money lender है वो देगा clear formal source of credit it is mainly given by banks formal means हम पढ़े है formal means organized एक institution जो proper rules और regulations में चलता होगा ऐसा अगर institution तुम्हें कोई credit देता है that is called as formal source of credit informal दोस्त भाई बंदु कोई भी दे रहा है okay so here is the total differentiation formal credits it is given by banks and cooperatives it is undertaken by the banks and cooperatives लेकिन informal by friends money lender relatives clear here if you are taking formal credit you need proper documentation bank तुम्हें ऐसे ही पैसे नहीं देगा proper documentation चाहिए तुम्हारा आधार काड तुम्हारा वोटर आईडी तुम्हारा घर का एड्रेस जा पर इलेक्टरी बिल होगा वो लेगा हाँ और आईडी प्रूफ ले सकता है बहुत सरा documents लगता है यहां पर clear like अगर तुम बात करोगे तो तुम कौन सा business करना चाहते है अगर तुम business loan ले रहे हो तो कौन सा business करना चाहते हो कितने रुपए का business करना चाहते हो उसका भी एक undertaking लेकिंग लिक के देना पड़ेगा कि मैं यह business करना चाहता हूं इतने रुपए का business है मेरा मैं यह यह items mainly रखना चाहता हूं clear लेकिं informal दोस्त से पैसे माँगोगे वो तुम्हारा आधार कार्ड तुम्हारा pan कार्ड वो नहीं माँगेगा मेरा दोस्त मुझे पैसे दे रहा है वो कुछ नहीं माँगेगा मुझे पैसे दे देगा बाद में मैं उसको पैसे लोटाओगा clear कि बैंक्स जो तुम्हां formal होता है credit source they charge low rate of interest मैं बोला था लो चल का वीडियो में बताया था मैं उनका interest rate कम होता है like 10% 12 % interest maximum informal मनमानी 20% 30 % मनमानी लेते है तुम्हें urgently पैसा चाहिए तुम्हेरे दोस्तों के पास भी नहीं है एक money lender है जो पैसा दे रहा है तो वो क्या करेगा वो मौके पे चौका मारने का सोचेगा इसको लाख रुपए चाहिए बहुत अर्जेंट है थर्टी परसंट इंट्रेस्ट दिना पड़ेगा बोलेगा मतलब तुम एक लाख दोगे और एक लाख तीस हजार उसको वापस करोगे प्रॉब्लम का रीपेमेंट जो है तुरह इजी होता है क्लियर हाद बोल रहा था कि मोड आफ रीपेमेंट काफी इजी होता है फॉर्मल म मलें रूत्ना एजी नहीं होता इनफॉर्मल में कैसे एजी होता है प्रपर टाइम लिमिट होता है हर महीने तुमको दो हजार रुपए बांधने हैं चलियर हर महीने 08- तुमको 2000 रुपए लेके डिपोसिट करना है यहां पैसा नहीं है जो पैसे दिया है वो जब चाहे तब मांग सकता है तुम्हें आज तुमने उसको 2000 रुपए दिये वो कारा के फिर से मांगेगा और 1000 रुपए दो प्राब्लेम यहां पर नहीं तुमको पता है हर महीने 10 तरीक पैसे बांधने है तो तुम मेंटली प्रिपेर हो जाते हैं यहां पर प्रिपेर नहीं हो पाती समझ में आया तो मोड और रिपेर्मेंट यहां पर अच्छा रहता है तुम्हें प्रेशर नहीं आता लेकिन यहां रहता है क्लियर और बैंक तुम्हें सफिशन टाइम देता है बाउट एक साल का टाइम या उससे जाधा देता है लेगिन यहां पर ऐसा नहीं होता यह लोग बोलते हैं कि we need money within some days एक महिना के अंदर तुम्हें सारा पैसा रिपे करना पड़ेगा क्लियर है फार्मल कर्डिट में नीड अफ को लेटरल है वाट इस को लेटरल है को लेटरल मेंस एनिधिंग यू कैन गिव तो दे बैंक ओके अन बेसिस आफ विच दे बैंक विल गिव यू लोन जैसे की को लेटरल समझा रहा हूं मैं एक्जम्पल देगे तुमको तुम्हारे पास तुमको लोन चाहिए 10 लाग का बैंक तुमको ऐसे ही 10 लाग रुपर नहीं देगा तुम कौन हो कितना बड़ा विजनेस करते हो वो इंपोर्टेंट है तुम्हारे पास एक बहुत बड़ा घर है स तो बैंक तुम्हारे घर का काग्जात रखेगा अपने पास ऊसका जिरोंग्स या ओरिजिनल टिपेन्ट करता है बैंक का कंडिशन आ है क्लिए तो उसका जो डॉकुमेंट्स है घर का वो बैंक अपने पास रखेगा से आría for security तब जाके तुम्हें 10 लाख या 20 लाख का जो लोन है वो देगा क्यों लेता है collateral banks क्योंकि bank को डर है bank तुम्हें personally नहीं जानता तो उसको डर है कि तुम उससे लोन लेके भाग गये तुम उसका 10 लाख तो गया तो अगर तुम्हारा कोई चीज कीम्ती चीज उसके पास रहता है तो तुम उसको ठग नहीं सकते you cannot cheat the bank clear तो तुम्हें भी डर रहेगा कि मैंने अगर 10 लाख रुपे खा लिया bank का repay नहीं किया तो bank मेरे से मेरा घर छीन लेगा समझ में आया if you are taking the money and you are not repaying the bank on time like एक साल में अगर रिपे नहीं करते हैं तो तुम्हारा घर तुम्हारा घर तुमसे चीन लेगा clear लेकिन फॉर्माल में हो सकता है नहीं भी हो सकता फॉर्माल में अगर तुम्हारा बहुत करीबी दोस्त है तो तुमसे collateral नहीं रखेगा लेकिन अगर कोई money lender है तो वह तुमसे collateral रखेगा money lender है तुमको अच्छे से नहीं जानता है तो बोलेगा ना कि तुम्हारे घर का कोई कागस दे रहे हो मेरे को clear ओके bank का जो procedure है credit लेने का वह बहुत लंबा होता है तुम आज जाओगे document दोगे verification दो से तीन बार होगा वो तुम्हारा जो तुम collateral दिये हो तुम्हारा है की नहीं उसका verification करेंगे checking करने के लिए घर भी आ सकते हैं कि घर तुम्हारा है की नहीं यह business तुम्हारा है की नहीं तो यह जो process है काफी लंबा चलता है और कुछ बहुत 15 से 20 दिन बाद तुमको लोन मिलेगा या फिर एक दो महीना बाद भी मिल सकता है लेकिन यहां पर इंफार्मल तुम्हें अभी चाहिए तो सामने वाला अभी तुमको पैसा दे देगा बस उसे तुम पर भरोसा होना चाहिए clear okay time of repayment is given means fixed कब तुमको पे करना है बता रहता हर महीने 10 तरी हर महीने 5 तरी time और एमाउंट भी fix है एमाउंट महीने का महीने 2000 महीने 5000 ऐसा आज दो इस महीने 2000 अगले महीने तो यह जो भी तुमको लोन देगा बैंक कोई भी बैंक तुमारा लोन दे तुमको वह RBI के guidelines के तुरू ही लोन देगा समझ में आ रहा है Reserve Bank of India का जो guidelines है उसके हिसाब से ही मतब क्या-क्या documents होने चाहिए उसके हिसाब से ही पूरा RBI का supervision या RBI guidelines के हिसाब से काम करेगा लेकिन यहां पर कोई government supervision नहीं है तुम तुमारे मर्जी से लोन दो तुमारे मर्जी से इंट्रेस्ट लो तुमारे मर्जी से repayment हासिल करो clear कि समझ में आ रहा है next benefit for the lender and borrower दोनों के लिए अच्छा है लेंडर जो पैसा दे रहा है उसके लिए अच्छी बात कि उसको थोड़ा बहुत इंट्रेस्ट तो मिलेगा और profit income होगा ठीक borrower जिसको पैसा ज़रूरी था उसको पैसे भी मिल गए तो वो अपना business या अपना कुछ भी शुरू कर सकता है राइट लेकिन यहां पर लेंडर के लिए benefit है क्योंकि इंट्रेस्ट रिट हाई है बट पिटीफुल कंडिशन फर बोरोवर एक लाख में अगर 30 परसेंट वो क्या करेगा अगर 30 परसेंट का वो सिर्फ क्या बोल सकते हैं इंट्रेस्ट भरेगा थर्टी परसेंट का तो यह तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना जो जो लोन दिया है उसको मस्त वो थर्टी थाउजन इंकम करेगा लेकिन जो लिया है वो वापस देने समय थर्टी थाउजन एक्स्ट्रा देगा सोचो कितना painful situation होगा वो लोन ले रहा है बिजनस के लिए कितन लाश्ट पॉइंट चांसेस ऑफ डेब ट्राप स्पेलिंग गलत है डी बिटी होगा चेंज करना तुम लोग स्पेलिंग डी बिटी डेब ट्राप इस मिनिमम्म ही वर्ट डेब ट्राप इसका मतलब कर्ज में डूब जाना डेब ट्राप मतलब ऐसा situation जहां पर तुम लोन तो ले लिए लेकिन तुम पैसे चुका नहीं पाए तुम कर्ज में डूब गए समझ में उसको बोलते हैं डेब ट्राप तो बैंक फॉर्मल में ज़्यादा इंट्रेस्ट रेट नहीं होता और ऐसे में डेब ट्राप होने का चांसेस बहुत कम होता है लेकिन क्योंकि यहां क्लियर नाइन पॉइंट्स है डिफरेंसेस का तुम पढ़ोगे तुम्हें बड़ा आसानी समझ में आएगा एक्जामपल ले लेना कि तुमने एक बैंक से लोन लिया है दूसरा तुमने क्या लिया है तुमने किसी मनी लेंडर से लोन लिया है उसको एज्यूम करो और पढ बता रहा हूं लाइड़ ट्राप सिच्वेशन दे रहा हो तुमने सपोज 10,000 रुपीज का लोन लिया है तुमने ओन टाइम पेमेंट नहीं कर पाया क्लिया तो इसको पेमेंट करने के लिए तुम कहीं और से एक और 10,000 रुपे का लोन ले आए तुमने ओके तुमने पहला वाला भी रिपे नहीं किया है अब तक तुम पे एक कर्ज है तुम इसको चुकाने के लिए एक और कर्ज ले आए मींस तुम्हारे ओपर कर्ज का जो बढ़न है वो बढ़ गया लोन का जो बढ़न है बढ़ रहा प्रज कंडिशन इस कॉल एस डेब ट्राफ डेब मतलब कर्ज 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 मतलब फस्ट जाना मींस कर्ज में डूब जाना एक तो पहले से कर्ज था तुम पे दूसरा कर्ज तुमने ले लिया नाओ यू आर टोटली ट्राप्ड इन योड़ तुम्हें बहुत सारे कर् सब्सक्राइब करेंगे इस सिच्वेशन वर इस इंपॉसिबल टू रिपे दे लोन और बोरोर एड्स ओन अन्यू डेप्ट तो पे अग्जिस्टिंग समझ में आ रहा है एक लोन को तो रिपे नहीं कर पाया महापुरुष जो बोरोर है वो एक और डेप्ट ले लिया एक क्या करने के लिए पहले वाले डेप्ट को क्लियर करने के लिए दिजिस कॉल्ड एज डेप्ट ट्राप को बताया था को लेटरल इस एनी एसेट लाइक लैंड वाइकल बिल्डिंग हां योर बिजनेस अनिधिंग जो को लेटरल बात कर रहा हूं तुम सिंपल वाड में सु मोडगेज बोलके मोडगेज मतलब मोडगेज जो है वही चीज को लेटरल है ओग को निटेरल इसी क्वल्थिंग तुम्हें इसको दिखाके क्या लेना पड़ेगा लॉन लेना पड़ेगा मतलब इसका वैलिव है मीशें इसको बोल सकता है this is an asset clear collateral is an asset like it can be land it can be building it can be anything यह किसका है land building किसका है जो बोरो करने वाला है उसका है अगर मैं अगर बैंक से लोन लेना चाहता हूं न तो मेरे नाम पर यह land यह building होना चाहिए तब जाके वह मुझे लोन देंगे clear so collateral is an asset like land vehicle building or business that the borrower owns and uses it as a guarantee to get a loan उसको security या guarantee के हिसाब से वो दे दिया है bank को कि आप यह रखो और उसके बदले मेरे को पैसे दो clear समझ में आया collateral क्या है next जाएंगे दूसरी तरफ that is terms of credit okay terms of credit what do you mean by terms of credit credit का मतलब loan terms means on the basis of something terms and condition किस condition पे किस basis पे तुम लोगों को credit दे रहे तुम जब credit देते हो तुम बहुत सारा चीज सोचते हो अगर एक bank तुम्हें credit देता भी है the bank has many things many terms to fulfill क्या-क्या terms है कितना interest rate में loan को दिया जाए उनसे क्या-क्या collateral रखा जाए क्या-क्या documents चाहिए पड़ेगा mode of repayment क्या होगा समझ में आया ऐसा बहुत सारा चीज जो bank को ध्यान देना पड़ता है these things together make terms of credit terms of credit का simple एक literal meaning है these are the conditions और these are the terms that is need to be kept eye on while you are giving a credit इन चीजों पर तुम्हें ध्यान रखना है कि credit इनके हिसाब से दिया जाएगा co-lateral तुम्हारा जितना बड़ा होगा उतना बड़ा तुमको मिलेगा credit interest rate उसी के हिसाब से set होगा जितना बड़ा credit लोगे उतना बड़ा interest rate लगेगा documentation proper होना चाहिए mode of repayment उसी हिसाब से होना चाहिए clear terms of credit means ऐसा terms या conditions जिनको नजर में रखके credit दिया जाता है clear done okay for today this much go through this have a good day